सब्सक्राइब कीजिए Rajdhani education group Pachkodiya YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी।
जय हिंद, जय राजधानी। कैसे हैं आप सभी? मैं हेमंत कुमार सिंह, आप सभी का बायोलॉजी मेंटर, एक बार फिर से हमारे राजधानी परिवार के यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे जो MAMMALIA क्लास है उसके क्लासिफिकेशन को डिस्कस करने वाले हैं कि स्तनधारी जो यहाँ पे वर्ग होते हैं इसको कितने आगे सब क्लासेस में डिवाइड कर सकते हैं, उपवर्गों में हम डिवाइड कर सकते हैं, हम ये देखेंगे। और पर्टिकुलर सब क्लास को किस तरह से हम गण में विभाजित कर सकते हैं, ऑर्डर में डिवाइड कर सकते हैं, हम इसके बारे में भी क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। ठीक है, तो यहां पर हम स्टार्ट करते हैं very first point regarding with this particular classification of mammals. देखिए यहां पर जो MAMMALIA क्लास है बेसिकली इसको कितने जो है सब क्लासेस में डिवाइड करते हैं। मैं लिखा है यहाँ पे all the members which generally belong with the MAMMALIA class, इसको थ्री सब क्लासेस में डिवाइड करते हैं। कितने? मैंने कहा यहां पर थ्री सब क्लासेस में इसको हम डिवाइड करते हैं। और इसमें से वेरी फर्स्ट क्लास जो है इसे क्या कहते हैं, प्रोटोथीरिया कहते हैं। लेकिन हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं, यहाँ पर कलेक्टिवली एक साथ देख लेते हैं कि कौन-कौन से क्लासेस हैं जिसके बारे में हमें वन बाय वन स्टडी करना है। देखिए कितने हैं, मैंने कहा थ्री क्लासेस हैं। और कौन-कौन से क्लासेस होते हैं, वेरी फर्स्ट हम पढ़ेंगे प्रोटोथीरिया के बारे में। किसके बारे में? मैं आपको प्रोटोथीरिया के बारे में बताऊंगा, जो कि प्रिमिटिव टाइप के जो हैं मैमल्स कंसीडर किए जाते हैं। साथ साथ प्रोटोथीरिया के बाद हम स्टडी करेंगे मेटाथीरिया। ठीक है, नेक्स्ट जो सब क्लास हम स्टडी करेंगे ये क्या है, मैंने कहा हम स्टडी करेंगे मेटाथीरिया के बारे में। मेटाथीरिया के बाद हमें स्टडी करना होता है लास्ट सब क्लास, जिसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं यूथीरिया। और इसी यूथीरिया में जो वेल डेवलप्ड टाइप के जो भी स्पीसीज होते हैं मैमल्स के, वो यहाँ पे यूथेरिया सब क्लास से बिलोंग करते हैं। ठीक है, अब देखिए इन सभी पॉइंट को हम वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। तो वेरी फर्स्ट जो क्लासिफिकेशन का जो सब क्लास है, आप ये देख रहे हैं ये क्या है, मैंने कहा ये है प्रोटोथीरिया। ये क्या है, मैंने कहा ये प्रोटोथीरिया है। स्पेशली हम इसमें अगर इसके जनरल प्रॉपर्टीज की बात करते हैं तो यहाँ पर वेरी फर्स्ट कैरेक्टर आपको देखने को मिल रहा है, it is about, it is less developed. ये क्या होते हैं, ये लेस डेवलप होते हैं, कम विकसित होते हैं। कम विकसित होते हैं क्यों? क्योंकि अभी मैंने कहा आपको कि इस पर्टिकुलर सब क्लास में क्या आते हैं, मैंने कहा इस पर्टिकुलर सब क्लास में प्रिमिटिव टाइप के जो भी मैमल्स होते हैं, क्या मैंने कहा प्रिमिटिव टाइप के जो भी मैमल्स होते हैं या स्तनधारी होते हैं वो इसी क्लास में आते हैं और इसी सब क्लास में आते हैं। और बेसिकली उसे क्या कहते हैं, आदिम प्रकार के स्तनधारी। प्रिमिटिव का मतलब क्या होता है, प्रिमिटिव का मीनिंग होता है आदिम स्तनधारी जो हैं वो बेसिकली इस सब क्लास में आते हैं जो कि कम विकसित होते हैं, मतलब जो कि लेस डेवलप होते हैं। साथ साथ इसे क्या कहा जाएगा, and called as a reptile like mammal, ठीक है। इसे क्या कहते हैं, इसे बेसिकली इस पर्टिकुलर सब क्लास में आने वाले जो भी जीव होते हैं उसे स्तनधारी कहते हैं, जो कि किसके समान होते हैं, जो सरीसृप के समान होते हैं, ठीक है, ये रेप्टाइल के जैसे होते हैं, ठीक है। अब देखिए इसी पर्टिकुलर प्रोटोथीरिया सब क्लास के बारे में हम नेक्स्ट जनरल करेक्टर स्टडी करने वाले हैं, और ये क्या होता है, यहां पर आपको जो नेक्स्ट करेक्टर आपको देखने को मिल रहा है इट इज अबाउट द यहाँ पे अब्सेंस ऑफ पिन्नी। पिन्नी क्या है, बेसिकली हमने ईयर पिन्ना या फिर ईयर पिन्नी के बारे में डिस्कस किया था, और यहाँ पे चूंकि ये आदिम प्रकार के हैं तो एडवांस जो मैमल के कैरेक्टर होते हैं उसमें से कुछ एक कैरेक्टर्स यहाँ पे अब्सेंट होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ये कहा जाएगा कि ये जो पिन्नी है वो क्या होते हैं, यहाँ पर अब्सेंस होते हैं या फिर ये अनुपस्थित होते हैं, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट कैरेक्टर को स्टडी करते हैं, ये क्या है, ये है mammary glands are without teeth, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि आप जानते हैं कि स्तन ग्रंथियों का पाया जाना, मेमोरी ग्लैंड का पाया जाना one of the important character of the mammals consider किया जाता है। और यहां पर मैं आपको बता दूं कि यहां पे जो स्तन ग्रंथि है इसमें क्या नहीं होते, मैंने कहा यहां पर देखिए स्तन ग्रंथि में एक स्ट्रक्चर के बारे में स्टडी करते हैं जिसे कहते हैं निप्पल। क्या कहते हैं इसे, निप्पल कहते हैं कि एक्चुअली में इसका जो एंटीरियर पार्ट होता है वो हाईली पिगमेंटेड होता है, जो अत्यधिक वर्णांकित क्षेत्र है, डार्क एरिया जो होता है बेसिकली वहां पर हमें जो है निप्पल वाला एरिया या फिर एरियोला एरिया भी कहते हैं इसे, वो देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे प्रोटोथीरिया में क्या होता है, यहाँ पे निप्पल एब्सेंट होता है। तो ये इसका one of the important character हो गया। अब देखिए इसके बाद मैंने आपको इसके बारे में कि ये ओविपेरस होते हैं, हमने प्रीवियस क्लास में भी डिस्कस कर लिया था कि जो मैमल्स होते हैं वो क्या होते हैं, ये अंडज प्रकार के होते हैं। कैसे होते हैं ये, मैंने कहा ये अंडज होते हैं, मतलब ये ओविपेरस होते हैं। कैसे होते हैं ये, ओविपेरस होते हैं। तो अगर ये ओविपेरस है तो बेसिकली ये क्या करने वाले हैं, मैंने कहा ये एग लाइंग स्पीसीज होते हैं। क्या होते हैं ये, जो है अंडे देने वाले जीव होते हैं, अंडे देते हैं, और ये इसका एक्सेप्शन है, ठीक है। इसके अलावा जो भी होंगे वो कैसे होते हैं, वो जरायुज प्रकार के होते हैं, विविपेरस प्रकार के होते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि जो प्रोटोथीरिया होते हैं वो बेसिकली उनका आवास क्या है, जो भी मेंबर्स आते हैं प्रोटोथीरिया में बेसिकली उसका आवास क्या है, वो कहाँ के रहने वाले हैं। मैंने कहा ये बेसिकली हमें कहाँ को देखने के मिलते हैं, मैंने कहा ये हमें ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ न्यू गिनी, ये सारे ऐसे पर्टिकुलर जगह है, प्लेस है, और साथ साथ टेस्मेनिया। तो मैंने कहा टेस्मेनिया में मिलते हैं, ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं, इसके साथ साथ ये न्यू गिनी जगह पे भी मिलते हैं। और ये कहाँ के ऐसे हो गए, मैंने कहा ये इनहेबिट हो गए किसके, ऑस्ट्रेलिया के, न्यू गिनी के, और इसके साथ साथ ये टेस्मेनिया के क्या हो गए, प्रवासी हो गए, ठीक है। प्रोटोथेरियंस की मैं बात कर रहा हूं। यहां पे अगर स्पेशली हम किसकी बात करें, यहां पे देखिए only one order is include in this sub class, केवल एक ही पर्टिकुलर ऑर्डर आता है और जिसके सदस्य क्या होते हैं, ऑर्डर को पता है क्या कहते हैं, इसको गण कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको, इसको गण कहते हैं। तो केवल एक ही ऑर्डर को हम इस सब क्लास में कंसिडर करते हैं। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि वेरी फर्स्ट जो एग्जाम्पल है यहाँ पे स्टूडेंट बेसिकली क्या है, ये है ऑर्निथोरिंकस। क्या है ये, मैंने कहा इसी प्रोटोथीरिया सब क्लास में जो एग्जाम्पल आ रहा है आपके सामने, it is about the ornithorhynchus. और ये ऑर्निथोरिंकस जो है फर्स्ट एग्जाम्पल है और इसी का कॉमन नेम क्या होता है, इसे कहते हैं डक बिल्ड प्लेटिपस। इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाएगा डक बिल्ड प्लेटिपस कहते हैं। और ये जो डक बिल्ड प्लेटिपस होता है इसके बारे में क्या कहते हैं कि बेसिकली इसमें भी जो मेल स्पीसीज होते हैं, जो नर प्रजाति है, उसमें क्या प्रेजेंट होता है, मैंने कहा इसमें पॉइजन ग्लैंड प्रेजेंट होता है। इसे हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं विष ग्रंथि। क्या कहते हैं इसे, इसे हम कहते हैं पॉइजन ग्लैंड या विष ग्रंथि कहते हैं। तो अब देखिए मैंने कहा ऑर्निथोरिंकस जो है उसके मेल में क्या होता है, जैसे डक बिल्ड प्लेटिपस भी इसका कॉमन नेम होता है, उसमें पॉइजन ग्लैंड प्रेजेंट होता है मेल स्पीसीज में, नर प्रजाति में, ठीक है। और ये फर्स्ट एग्जाम्पल हो गया हमारा प्रोटोथीरिया सब क्लास का। अब देखिए यहाँ पे पर्टिकुलर अगर नेक्स्ट क्लास की बात करें, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं टेकीग्लोसस। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाएगा टेकीग्लोसस। और टेकीग्लोसस जो है इसी का सामान्य नाम क्या होता है, यह हमारा सेकेंड एग्जाम्पल है, इसी प्रोटोथीरिया का सेकेंड एग्जाम्पल होता है और इसे टेकीग्लोसस कहते हैं, या फिर क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं स्टूडेंट बेसिकली इकाइडिना। क्या कहते हैं इसे, इकाइडिना कहते हैं या स्पाइनी एंट ईटर कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, स्पाइनी एंट ईटर कहते हैं। अब बेसिकली मैं आपको बता दूं कि ये जो टेकीग्लोसस है इसको हमने बोला क्या, हमने इसे बोला है स्पाइनी एंट ईटर। मतलब यहां पे स्पाइनी कहने का मतलब क्या होता है, स्पाइनी कहने का मीनिंग है इनके बॉडी पे क्या पाए जाते हैं, कांटे पाए जाते हैं, मतलब स्पाइंस पाए जाते हैं। अगर आपको प्रीवियस मतलब कल के लाइव सेशन में मैंने जो आपको बताया था कि इनके बॉडी पे पाए जाने वाले हेयर्स जो हैं अगर किस में मॉडिफाई हो जाए, अगर ये हेयर्स बेसिकली मैंने कहा स्पाइंस में भी मॉडिफाई हो जाते हैं कुछ एक स्पीसीज में, और ये वही है स्पीसीज जिसे क्या कह रहे हैं, इसे कह रहे हैं टेकीग्लोसस, और इसे ही इकाइडिना या स्पाइनी एंट ईटर कहते हैं, जिनके बॉडी पे स्पाइंस या स्पाइक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टू एग्जाम्पल को आपको स्पेशली लर्न करना है। ये आदिम प्रकार के जो स्तनधारी होते हैं वो प्रोटोथीरिया सब क्लास में आते हैं, इन्हें हम प्रोटोथीरियंस कहते हैं। यहाँ पे ऑर्निथोरिंकस के साथ साथ आपको टेकीग्लोसस एग्जाम्पल के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। हमने इतने सारे पॉइंट को डिस्कस किया, सीधे लीड करते हैं हमारे नेक्स्ट पर्टिकुलर स्लाइड की तरफ। उसमें देखिए यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है। हमने जो अभी टू स्पेशल एग्जाम्पल के बारे में देखा, आपको मैंने आपको ऑर्निथोरिंकस के साथ साथ हमने यहाँ पे किसकी बात की थी, यहाँ पे हमने ऑस्ट्रेलियन जो स्पाइनी एंट ईटर होते हैं, टेकीग्लोसस होते हैं, उसके बारे में बात की थी। वहां पे देखिए ये जो दो पर्टिकुलर फिगर या डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है, फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए हम यहाँ पे इस फिगर की बात करते हैं, फिगर वन की बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये क्या है, ये ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले, ये मैंने आपको इसके जगह के बारे में भी बताया था कि बेसिकली कहां पाए जाते हैं। तो मैंने कहा ये ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाले स्पाइनी एंट ईटर है, ये कुछ इस तरह से होते हैं। और मैंने अभी कहा था कि इनके बॉडी पे पाए जाने वाले हेयर्स, रोम किसमें मॉडिफाई हो जाते हैं, मैंने कहा ये स्पाइंस में क्या होते हैं, मॉडिफाई हो जाते हैं, मतलब ये कांटे में परिवर्तित हो जाएंगे। ठीक है, अब देखिए यहां पर इसे टेकीग्लोसस के बारे में देखा और ये जो आपको एक टिपिकल डायग्राम दिख रहा है ये किसका है, मैंने कहा ये बेसिकली ऑस्ट्रेलियन स्पाइन जो है यहाँ पे स्पाइनी एंटीटर का है। यहाँ पे देखिए सेकेंड डायग्राम की बात करते हैं तो ये बेसिकली आपको किसका दिखाई दे रहा है, ये बेसिकली यहाँ पे ऑर्निथोरिंकस का है। क्या है ये, मैंने कहा ऑर्निथोरिंकस एनाटिनस स्पीसीज है, जिसे हम सा, सामान्य नाम क्या कहते हैं, इसे डक बिल्ड प्लेटिपस कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, इसे डक बिल्ड प्लेटिपस कहते हैं। तो आप ये देख रहे हैं कि इसके एंटीरियर फिट पे क्या प्रेजेंट है, मैंने कहा यहाँ पे एंटीरियर फिट पे कुछ एक जाल के जैसा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, कुछ एक वेब के जैसे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। साथ साथ यहाँ पे आई प्रेजेंट है, यहाँ पे नॉस्ट्रिल्स प्रेजेंट है और इसका जो आगे का जो स्ट्रक्चर होता है, माउथ का जो पार्ट होता है स्टूडेंट बेसिकली कैसा होता है, मैंने कहा ये फ्लैटेंड होता है। कैसा होता है, मैंने कहा ये ये फ्लैटेंड होता है, मतलब समतल होता है। ये आपको आगे का जो सरफेस दिख रहा है वो फ्लैटेंड आपको देखने को मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पे हम अगर इसकी बात करें पर्टिकुलर, हमने एंटीरियर फिट के लिए ये बोला कि ये वेब है, यहाँ पे क्या है, ये जाल जैसे स्ट्रक्चर होते हैं। लेकिन अगर इसके पोस्टीरियर फिट की बात करते हैं, पश्चपात की बात करते हैं, तो ये कैसे होते हैं, ये क्लो कहते हैं इसे, नाखून जैसे स्ट्रक्चर होते हैं। और यहाँ पे इनकी उंगलियों में भी क्या होते हैं, यहाँ पे जाल होते हैं, वेब होते हैं, इसीलिए इस तरह के उंगलियों को क्या कहेंगे, वेब्ड डिजिट्स कहेंगे। ठीक है, हमने इतने सारे जो है कैरेक्टर्स के बारे में ऑर्निथोरिंकस और टेकीग्लोसस के बारे में क्या किया, वन बाय वन स्टडी किया। अब देखिए अब हम क्या बेसिकली क्या स्टडी करने वाले हैं, अब मैं आपको यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। प्रोटोथीरिया के बारे में हमने स्पेशल जो भी कैरेक्टर्स थे उसके बारे में वन बाय वन हमने डिस्कस किया। Now we are going to discuss about the next particular sub class and what is it. हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं मार्सुपियल्स के बारे में। किसके बारे में, यहाँ पर हम नेक्स्ट सब क्लास के बारे में स्टडी करने वाले हैं। मैंने कौन कौन से सब क्लास होते हैं, मतलब यहाँ पे मैंने आपको बताया था प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया और यूथीरिया। हमें थ्री सब क्लासेस के बारे में स्टडी करना होता है और इसमें से भी हमने यहाँ पे बेसिकली फर्स्ट क्लास को स्टडी कर लिया है। अब यहाँ पे सेकेंड सब क्लास को स्टडी करने वाले हैं और ये क्या है, ये बेसिकली हम यहाँ पढ़ने वाले हैं मेटाथीरिया के बारे में। किसके बारे में? मेटाथीरिया के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसे हम मार्सुपियल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? मार्सुपियल्स कहते हैं। और ये मार्सुपियल्स क्यों कहते हैं, हम यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल ये डिस्कस करते हैं। देखिए मार्सुपियल्स इसीलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है, मैंने कहा यहाँ पे there is a presence of marsupium. क्या होता है यहाँ पे? मार्सुपियम या मार्सुपियल पाउच लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, कुछ एक थैली जैसे स्ट्रक्चर होते हैं। आप सिंपली अगर बात करें कि ये मार्सुपियम और मार्सुपियल पाउच आपने कहां देखा होगा, आपने मैक्रोपस मतलब कंगारू को देखा होगा, वहां पे उसके पास जो है मार्सुपियम या फिर जिसे हम हिंदी में कहते हैं शिशुधानी, क्या कहते हैं इसे? शिशुधानी कहते हैं। वो मार्सुपियम लाइक स्ट्रक्चर कंगारू या मैक्रोपस में प्रेजेंट होता है, जिसमें बेसिकली क्या करते हैं वो बेसिकली क्या करते हैं, अपनी जो न्यूली बॉर्न बेबी है उसको सेव करते हैं, उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। अब इसके साथ साथ यहाँ पे हम क्या बात करें, प्रेजेंस ऑफ पिन्नी, यहाँ पे ईयर पिन्नी भी क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं बेसिकली यहाँ पे। लेकिन इससे पहले वाले जो, अ, सब क्लास हमने स्टडी किया था प्रोटोथीरिया, वहां पर ये ईयर पिन्नी क्या थे, एब्सेंट थे। But in this particular class which is basically known as Metatheria, यहाँ पर ये पिन्नी क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। देखिए मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर हम ये टेल वाले पार्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर टेल क्या होता है, थिक होता है। थिक से थिक के साथ साथ ये क्या होते हैं, मैंने कहा ये लॉन्ग होते हैं। तो टेल जो है थिक होता है, लॉन्ग होता है, और यूज किसमें आता है, मैंने कहा it is generally used as a balancing organ. ये संतुलक संरचना जो भी होती है, बैलेंसिंग ऑर्गन को क्या बोलेंगे, इसे कहते हैं संतुलक संरचना या संतुलक अंग कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं स्टूडेंट, ये संतुलक अंग होते हैं जो बेसिकली यहां पर इस वर्ग के या इस उपवर्ग के सदस्यों में हमें देखने को मिलता है कि टेल जो है वो थिक होते हैं, लॉन्ग होते हैं, और टेल का पाया जाना ही बेसिकली टेल को ये किस रूप में यूज करेगा, ये टेल को बैलेंसिंग ऑर्गन के रूप में भी यूज करता है। ईयर पिन्ना प्रेजेंट होता है, मार्सुपियम भी क्या होता है, प्रेजेंट होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए मैंने कहा यहाँ पे अगर स्पेशली अगर पेनिस शिश्न की बात करते हैं, which is a copulatory organ, copulation के प्रोसेस में मैथुन की प्रक्रिया में काम आते हैं। तो अगर हम यहाँ पे नंबर ऑफ पेनिस की बात करें या फिर नंबर ऑफ वेजाइना मतलब योनि की बात करें, अगर यूटेरस की बात करें, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं गर्भाशय, क्या कहते हैं, गर्भाशय कहते हैं। या फिर यहाँ पे एक्सटर्नल जेनिटेलिया जिसे हम क्लाइटोरिस कहते हैं, इसकी बात करें तो इसके नंबर कितने होते हैं, मैंने कहा यहाँ पे इन सभी बेसिक स्ट्रक्चर्स के नंबर जो कि रिप्रोडक्शन मतलब जनन से संबंधित संरचनाएं हैं, इसके नंबर कितने होते हैं, टू होते हैं, दो पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, मैंने कहा यहाँ पे दो पेनिस प्रेजेंट है, दो वेजाइना प्रेजेंट है, दो गर्भाशय प्रेजेंट है और दो क्लाइटोरिस प्रेजेंट है। क्लाइटोरिस क्या होता है मैं आपको बता दूं, क्लाइटोरिस को कहते हैं एक्सटर्नल जेनिटेलिया। फीमेल में जो एक्सटर्नल जेनिटेलिया है, कुछ एक बाह्य प्रकार के जो सेक्सुअल करेक्टर के लिए या फिर कुछ एक बाह्य प्रकार के जो, अ, सेक्सुअल करेक्टर का मीनिंग होता है कि लिंग संबंधित जो भी लक्षण होते हैं उसको प्रकट करने के लिए यहाँ पर क्लाइटोरिस के बारे में भी, अ, स्टडी करते हैं। ये कुछ एक झिल्ली नुमा स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बेसिकली मैंने कहा इन सभी basic structure which is related with the reproduction, इसके नंबर कितने होते हैं, टू होते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट है अब्सेंस ऑफ ट्रू प्लेसेंटा। देखिए यहाँ पर प्लेसेंटा क्या है, प्लेसेंटा के बारे में आप जानते हैं कि डेवलप होते हुए जो यहाँ पे एम्ब्रियो होते हैं और साथ साथ जो मैटरनल बॉडी है, जो यहाँ पे आ, मा, माता या फिर जो जो है बेसिकली पेरेंट की जो बॉडी है और साथ साथ अगर एम्ब्रियो के बीच में अगर एक प्रकार के जैविक संबंध की बात करते हैं, बायोलॉजिकल कनेक्शन की बात करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, इसे हम प्लेसेंटा कहते हैं। और यहाँ पर ये जो प्लेसेंटा है, यहाँ पे ट्रू टाइप का प्लेसेंटा क्या होता है, मैंने कहा ट्रू टाइप का प्लेसेंटा यहाँ पे अब्सेंट होता है, ठीक है। और साथ साथ पेनिस, वेजाइना, यूटेरस और क्लाइटोरिस के नंबर कितने होते हैं, दो दो होते हैं। अब देखिए नेक्स्ट पर्टिकुलर स्ट्रक्चर या फिर यहाँ पे हम पॉइंट्स को डिस्कस करने वाले हैं जो यहाँ पे प्रेजेंट होता है। मैंने कहा दे गिव द बर्थ, ठीक है, ये क्या देते हैं, मैंने कहा they give the birth to undeveloped young ones which are kept into the marsupium till the complete development. देखिए मैंने आपको फर्स्ट ऑफ ऑल यही डिस्कस कर दिया था कि इसमें मार्सुपियम प्रेजेंट है और अगर यहाँ पे मार्सुपियम प्रेजेंट है तो बेसिकली ये अविकसित प्रकार के यंग वंस जो होते हैं शिशु को क्या करते हैं, अविकसित प्रकार के शिशु को जन्म देते हैं। गिव बर्थ मतलब अविकसित प्रकार के शिशु को जन्म देते हैं। और उस पर्टिकुलर यंग वंस या अविकसित प्रकार के जो शिशु होते हैं वो कहाँ पे ये कलेक्ट करते हैं, मैंने कहा उसको कहाँ रखते हैं, कहाँ रखते हैं, मैंने कहा they kept it into the marsupium. ये मार्सुपियम में इसे रखते हैं और कब तक रखते हैं, जब तक कि इसमें क्या नहीं हो जाए, मैंने कहा जब तक कि इसमें पूर्ण विकास या डेवलपमेंट नहीं हो जाता। तो यहाँ पे विकास की अवस्था को प्राप्त करते हुए तक यहाँ पर ये मार्सुपियम जैसे स्ट्रक्चर अपने शिशुधानी में अपने यंग वंश को, शिशु को क्या करते हैं, अपने अविकसित या अनडेवलप्ड प्रकार के जो शिशु होते हैं उसको रखते हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पे हमने जो भी कैरेक्टर स्टडी किया है इस एक सब क्लास का, उसको हम वन मोर टाइम रिवाइज करने वाले हैं। देखिए मैंने क्या कहा, हमने यहाँ पे पढ़ा मार्सुपियल्स और मेटाथीरिया के बारे में। वेरी फर्स्ट कैरेक्टर यह है कि इसमें मार्सुपियम पाउच या फिर यहाँ पे मार्सुपियल पाउच प्रेजेंट होता है, ईयर पिन्नी प्रेजेंट है, यहाँ पे जो टेल प्रेजेंट है, टेल वाले पार्ट के लिए क्या कहते हैं, ये थिक है, साथ साथ ये लॉन्ग है और बेसिकली ये यूज किसमें आते हैं, मैंने कहा ये बैलेंसिंग स्ट्रक्चर है या बैलेंसिंग ऑर्गन है, संतुलन के लिए पाए जाने वाले अंग होते हैं, ठीक है। साथ साथ यहाँ पे नंबर ऑफ सिस्न की बात की हमने, यहाँ पे वेजाइना योनि की बात की, यूटेरस गर्भाशय की बात की और साथ साथ एक्सटर्नल जेनिटेलिया यहाँ पे क्लाइटोरिस की बात की। इन सभी के नंबर कितने होते हैं, दो होते हैं। इसमें ट्रू टाइप के सत्य प्रकार के जो अपरा है, प्लेसेंटा को क्या कहते हैं हिंदी में, इसे कहते हैं अपरा, ठीक है। ये जो है माता के शरीर और विकसित हो रहे भ्रूण के मध्य में एक जैविक संबंध है। All the type of nutrients, पोषक पदार्थों को पहुंचाने का जो है शिशु तक एक माध्यम होता है, एक मीडियम होता है, एक स्ट्रक्चर होता है, इसे प्लेसेंटा कहते हैं। लेकिन इसमें जो है सत्य प्रकार के या फिर डेवलप टाइप के प्लेसेंटा नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। किसमें? मैंने कहा यहाँ पे मार्सुपियल या मेटाथीरिया में। अब देखिए मैंने कहा ये जो अपने अविकसित प्रकार के शिशु को जन्म देते हैं वो अविकसित प्रकार के शिशु मार्सुपियल पाउच में क्या करते हैं, यहाँ पे पूर्ण विकसित होने तक क्या होते हैं, डिपेंड रहते हैं। अब देखिए यहाँ पे अब हम बात करने वाले हैं इसके नेक्स्ट कैरेक्टर की तरफ। यहाँ पे नेक्स्ट कैरेक्टर जो है हम पढ़ने वाले हैं ये क्या है, इट इज अबाउट बेसिकली. यहाँ पे हम नेक्स्ट कैरेक्टर देखें, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्लाइड, यहाँ पे जो हमने यहाँ पे सब क्लास जो स्टडी किया है उसके बारे में स्टडी करने वाले हैं कि सब क्लास में हमें कौन कौन से एग्जाम्पल, तो हम देखने वाले हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में कि आखिर ये जो हमारा सेकेंड सब क्लास है जिसे हम मेटाथीरिया बोल रहे हैं या मार्सुपियल्स बोल रहे हैं, तो इसमें कौन-कौन से एग्जाम्पल के बारे में हमें स्टडी करना है। देखिए अगर यहाँ पे एग्जाम्पल कंसिडर करें तो वेरी फर्स्ट एग्जाम्पल यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है ओपोसम। क्या लिखा हुआ है, ओपोसम। लेकिन ओपोसम से पहले देखिए एक और करेक्टर दिया हुआ है। यहाँ पे हमने जिस तरह से प्रोटोथीरिया सब क्लास के बारे में स्टडी किया था कि वो बेसिकली किस प्लेस ऑफ लिविंग की हमने बात की थी, उसके हैबिटेट की बात की थी, वो कहाँ पाए जाते हैं, किस जगह पाए जाते हैं, इसकी बात की थी। अब यहाँ पे हम मेटाथीरिया में भी ये डिस्कस करने वाले हैं कि ये कहाँ के निवासी होते हैं, कहाँ के प्रवासी होते हैं। मैंने कहा ये ऑस्ट्रेलिया में मिलते हैं, साथ साथ ये अमेरिका में और तस्मानिया में पाए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए एग्जाम्पल की बात करेंगे। वेरी फर्स्ट जो एग्जाम्पल है यहाँ पे ओपोसम है, जो कि कैसे होते हैं, मैंने कहा देखिए यहाँ पर एक स्पेशल पॉइंट दिया हुआ है डाइडेल्फिस। क्या होते हैं, डाइडेल्फिस। आप जानते हैं कि इस पर्टिकुलर सब क्लास में आने वाले जो भी जीव होते हैं इसमें number of penis, number of uterus, ये सभी वेजाइना, क्लाइटोरिस सभी दो होते हैं। तो उसी पर्टिकुलर जननांग से संबंधित जो स्ट्रक्चर होते हैं ये दो होते हैं, इसीलिए इसे क्या कहते हैं, डाइडेल्फिस या डाइडेल्फिक कहते हैं, जिसके बारे में आपने एस्केरिस में भी पढ़ा होगा, ठीक है। आपने एस्केरिस में जो फीमेल एस्केरिस है वहां पर मैंने ये टर्म बताया हुआ था जब हमने एसके हेलमिन्थीस फाइलम को क्या किया था, राउंड वॉर्म गोल कृमि के बारे में स्टडी किया था, वहां पर भी ये टर्म आया था। इसके लिए कहा जाता है कि ओपोसम जो है इसका क्या होता है, जेस्टेशन पीरियड। जेस्टेशन पीरियड को क्या कहते हैं, इसे कहते हैं गर्भकाल। क्या कहते हैं इसे हिंदी में, इसे कहते हैं गर्भकाल या गर्भावस्था। तो देखिए यहाँ पे जेस्टेशन जो पीरियड होता है मतलब गर्भकाल जो होता है वो कितने डेज का होता है, मैंने कहा ये 12 से 13 दिनों का होता है, मतलब 12 टू 13 डेज का होता है। किस पर्टिकुलर जीव की बात कर रहे हैं, ओपोसम की बात कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे सेकंड एग्जांपल, सेकंड एग्जांपल क्या है, सेकंड एग्जांपल है कंगारू। कंगारू जो है इसे बेसिकली हम क्या कहते हैं, इसे ही मैक्रोपस भी कहते हैं, और ये कहाँ पाए जाते हैं, तो ये केवल ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। अब देखिए इस पर्टिकुलर डायग्राम के थ्रू हम समझने की कोशिश करते हैं। मैंने कहा ये क्या है, आप जानते होंगे ये मैक्रोपस है या फिर कंगारू है।
इस कंगारू के स्ट्रक्चर को अगर आप ऑब्जर्व करें केयरफुली तो यहाँ पे देखिए ये ये जो पार्टिकुलर पार्ट है ये मार्सुपियम है, और इसी मार्सुपियम में जो इल डेवलप्ड स्टेज में इसके यंग वंस होते हैं, मतलब यहाँ पे अविकसित अवस्था में जो शिशु होते हैं उसको क्या करते हैं ये लोग, ये क्या करते हैं बेसिकली ये कंटेन करते हैं, उसको रखते हैं और तब तक रखते हैं जब तक उसमें जो है डेवलपमेंट कंप्लीट ना हो जाए, वो फुल्ली मैच्योर ना हो जाए, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एग्जाम्पल की बात की, सेकंड सब क्लास की बात की, अब सीधे हम लीड करने वाले हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर सब क्लास के बारे में। और ये क्या होता है स्टूडेंट, बेसिकली ये आपको दिखाई दे रहा है, ये है यूथीरिया, ठीक है। अब देखिए ये जो यूथीरिया है इसमें क्या होता है, आप जानते हैं कि यू जो है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, यू यहाँ पे ट्रू को रिप्रेजेंट करता है, मतलब सत्य प्रकार के जो स्तनधारी होते हैं, ठीक है, सत्य प्रकार के जो स्तनधारी होते हैं उसे हम कहते हैं यूथीरिया, या फिर इसमें आने वाले सभी सदस्यों को कहते हैं यूथीरियंस, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या स्टडी करते हैं हम, यहाँ पे देखते हैं कि यूथीरिया इंक्लूड्स वेवीपेरस, इसमें क्या होते हैं, मतलब जरायुज प्रकार के जीव आते हैं, और साथ साथ मैंने कहा प्लेसेंटल मैमल्स आते हैं। इससे पहले जो हमने सब क्लास की बात की थी, मैंने कहा था वहां पे अपरा होते तो हैं लेकिन वो अल्प विकसित होते हैं, और यहाँ पे वेल डेवलप्ड प्लेसेंटा प्रेजेंट होता है, और ऐसे मैमल या ऐसे स्तनधारी जिसमें वेल डेवलप्ड प्लेसेंटा होता है, अपरा होता है, उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं प्लेसेंटल मैमल। क्या बोलते हैं उसे, उसे प्लेसेंटल मैमल कहते हैं। और ये जरायुज प्रकार के होते हैं। कैसे होते हैं ये, मैंने कहा ये जरायुज प्रकार के होते हैं, मतलब ये विविपेरस प्रकार के होते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें हम नेक्स्ट कैरेक्टर की बात करते हैं, प्रेजेंस ऑफ पिन्नी। यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पे जो है मिडिल ईयर का जो पार्ट होता है, ईयर पिन्ना यहाँ पे प्रेजेंट होता है। यहाँ पे और क्या प्रेजेंट होता है, आप जानते हैं कि हमने जब प्रीवियस सब क्लास के बारे में स्टडी किया था वहां पर मेमोरी ग्लैंड थे, लेकिन वो उसमें क्या नहीं था, मैंने कहा वहां पे निप्पल या टीट लाइक स्ट्रक्चर नहीं थे, और यहां पर जो है प्रेजेंट होता है। क्यों? क्योंकि हमने इसे कहा सत्य प्रकार के मैमल, इसीलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे मैमल्स के जो भी एडवांस कैरेक्टर होते हैं वो इस सब क्लास के मेंबर में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अलग-अलग जो है बेसिकली क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पे मेमोरी ग्लैंड, मतलब यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, मैंने कहा यहाँ पे स्तन ग्रंथि प्रेजेंट होता है, और इसकी स्तन ग्रंथि में क्या प्रेजेंट होता है, मैंने कहा यहाँ पे टीट्स या फिर इसे क्या कहते हैं, यहाँ पे कहते हैं इसे हम निप्पल, क्या कहते हैं इसे, ये निप्पल कहते हैं, हाईली पिगमेंटेड एरिया, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। अब देखिए यहाँ पे निप्पल प्रेजेंट है, और साथ साथ हम ये कहते हैं कि आपको मैंने प्रीवियस लेक्चर में एक पॉइंट बताया था कि ब्रेन से संबंधित टर्म जो कि किसे, जिसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं कॉर्पस कॉलेसम। क्या कहते हैं इसे, कॉर्पस कैलोसम कहते हैं। और ये जो कॉर्पस कैलोसम है वो एक्चुअली में ये क्या है, एक ब्रेन मस्तिष्क के संरचना का एक भाग होता है।
सेरिब्रल हेमिस्फीयर की बात करते हैं तो दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर को आपस में जोड़ने का काम जो है ये कॉर्पस कैलोसम करते हैं और इसमें क्या होता है, ये कॉर्पस कैलोसम प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब देखिए इसके और नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में स्टडी करते हैं, ये है प्रेजेंस ऑफ ट्रू प्लेसेंटा। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कह दिया था कि ये प्लेसेंटल मैमल है, इसमें सत्य प्रकार के क्या होते हैं, अपरा पाए जाते हैं और इसके लिए जो स्पेसिफिक टर्म, बायोलॉजिकल टर्म दिया जाता है इस सत्य प्रकार के प्लेसेंटा के लिए, वो क्या होता है, it is known as allantochorionic placenta. Which type of placenta, इसे कहते हैं एलेंटोकोरियोनिक प्लेसेंटा कहा जाता है। सत्य प्रकार का प्लेसेंटा इसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले इसके नेक्स्ट कैरेक्टर को कि presence of single vagina and the uterus. इसमें क्या प्रेजेंट होता है, इसमें केवल एक सिंगल वेजाइना मतलब योनि, सिंगल योनि प्रेजेंट होते हैं। लेकिन इससे पहले आने वाले जो सब क्लास थे उसके मेंबर्स में आपने देखा था, ओपोसम में हमने डिस्कस किया था डाइडेल्फिक कंडीशन के बारे में, जिसमें वेजाइना, यूटेरस, पेनिस सभी कितने होते हैं, दो थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर यूथीरिया में क्या कहते हैं कि केवल एक सिंगल वेजाइना, सिंगल योनि और साथ साथ सिंगल गर्भाशय क्या होता है, प्रेजेंट होता है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर ये पॉइंट तो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि अब इस पर्टिकुलर सब क्लास के मेंबर कैसे होते हैं, जरायुज प्रकार के होते हैं, ये वेल डेवलप्ड शिशु को क्या करते हैं, जन्म देते हैं या फिर बेबी बॉर्न करते हैं। देखिए हमने यहाँ पे जो भी कैरेक्टर पढ़ा है उसको वन मोर टाइम रिवाइज कर लें। मैंने कहा यूथीरिया जो बेसिकली सब क्लास है, इसमें जो मोस्टली एडवांस टाइप के जो मेंबर्स आते हैं वो इसी पर्टिकुलर सब क्लास में आते हैं। मैंने कहा ये क्या होते हैं, ये बेसिकली यहाँ पे विविपेरस होते हैं, डेवलप्ड यंग वंस को क्या करते हैं, डेवलप्ड शिशु को जन्म देते हैं और इसमें प्लेसेंटा भी टू टाइप के होते हैं। यहाँ पे मेमोरी ग्लैंड में क्या प्रेजेंट होता है, निप्पल प्रेजेंट होता है, साथ साथ यहाँ पे कॉर्पस कैलोसम जो कि ब्रेन से संबंधित स्ट्रक्चर है यहाँ पे प्रेजेंट होता है। यहाँ पे ट्रू टाइप के प्लेसेंटा प्रेजेंट होते हैं। इस प्लेसेंटा को यहाँ पे क्या कहा जाता है, एलेंटोकोरियोनिक प्लेसेंटा कहते हैं। प्रेजेंस ऑफ यहाँ पे कितने वेजाइना और कितने यहाँ पे यूटेरस प्रेजेंट होते हैं, तो सिंगल वेजाइना और सिंगल यूटेरस प्रेजेंट होता है और साथ साथ हमने विविपेरस के बारे में ऑलरेडी स्टडी कर लिया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पर्टिकुलर यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले इसके कैरेक्टर को। देखिए यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, हम अब ये जो थर्ड सब क्लास है, स्पेशली हम थर्ड तीसरे उपवर्ग की बात करें तो इसको अलग अलग प्रकार के ऑर्डर, मतलब ये सब क्लास है तो डिवाइड किसमें करेंगे हम, गण में डिवाइड करेंगे। तो हम स्पेशली अगर यूथीरिया सब क्लास की बात करते हैं तो इसको अलग अलग प्रकार के गण या ऑर्डर में इसको डिवाइड करते हैं, विभाजित करते हैं। और ये गण कौन कौन से होते हैं, देखिए मैंने कहा इसमें जो फर्स्ट यहाँ पे हम गण के बारे में स्टडी करने वाले हैं, प्रथम प्रकार का जो ऑर्डर है इसे क्या कहते हैं, इसे इंसेक्टा या फिर इंसेक्टिवोरा कहते हैं। क्या कहते हैं, इंसेक्टिवोरा। नाम से ही मालूम चल रहा है कि इसमें कुछ ना कुछ प्रकार के कीट प्रकृति इंसेक्ट्स की बात करने वाले हैं हम, ठीक है। देखिए अब ये जो इंसेक्टिवोरा है, हम कह रहे हैं इंसेक्टिवोरा, लेकिन हालांकि ये इंसेक्ट्स नहीं है, ये तो मैमल्स पढ़ रहे हैं हम। मैमल्स में थर्ड सब क्लास यूथीरिया पढ़ रहे हैं और यूथीरिया में जो फर्स्ट ऑर्डर है इसे कहते हैं इंसेक्टिवोरा। इंसेक्टिवोरा में बेसिकली जो भी मैमल्स आते हैं वो भक्षण करते हैं किसका, इंसेक्ट्स का, ठीक है। ये कीट का भक्षण करते हैं, फूड सोर्स या भोजन के स्रोत के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने कहा ये कैसे होते हैं, ये स्मॉलेस्ट एंड प्रिमिटिव मैमल्स होते हैं, सबसे छोटे होते हैं और ये आदिम प्रकार के मैमल्स होते हैं। और बेसिकली अब इसे क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे इंसेक्टिवोरस। इंसेक्टिवोरस तो वो जीव होते हैं ना जो बेसिकली इंसेक्ट्स को अपने फूड सोर्स के रूप में इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद देखिए अगर एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल में यहाँ पे सोरेक्स होता है। क्या होता है, सोरेक्स होता है। इस पर्टिकुलर डायग्राम में जो आपको स्पीसीज दिखाई दे रहा है ये क्या है, ये सोरेक्स है। और सोरेक्स किसमें आते हैं, इंसेक्टो इंसेक्ट इंसेक्टिवोरा में आते हैं, जिसका नेचर क्या होता है, कीट भक्षी होते हैं। ये क्या होते हैं, इसको हम कहते हैं कीट भक्षी, ठीक है। तो ये इंसेक्टिवोरस टाइप के होते हैं। साथ साथ हमने ये कहा कि ये जो श्रू होते हैं वो क्या होते हैं, स्मॉलेस्ट मैमल होते हैं। इसके बारे में हमने अभी जो है देख लिया था इसी पर्टिकुलर पॉइंट में कि ये क्या होते हैं, स्मॉलेस्ट होते हैं। तो इस डायग्राम में आपको जो स्पीसीज दिख रहा है, जो मैमल आपको दिख रहा है, ये बेसिकली क्या है, इंसेक्टिवोरा ऑर्डर में आने वाला श्रू है, जिसे हम क्या कहते हैं, सोरेक्स भी कहते हैं। चलिए अब सीधे लीड करते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर कैरेक्टर की तरफ। यहाँ देखिए हमने यहाँ पे प्रथम प्रकार के जो गण है उसके बारे में स्टडी किया था अभी, जिसे हमने कहा था इंसेक्टिवोरा। अब यहाँ पे हम सेकेंड टाइप के ऑर्डर और उसके आने वाले स्पीसीज के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और इसमें क्या होता है, मैंने कहा ये जो सेकेंड ऑर्डर है ये क्या है, कायरोप्टेरा। क्या है, मैंने कहा कायरोप्टेरा है। और बेसिकली इसमें किस प्रकार के मैमल्स और स्तनधारी आते हैं, वो मैमल्स जिसमें थोड़ा बहुत जो है उड़ने की टेंडेंसी होती है। मैंने कहा इसमें फ्लाइंग मैमल्स आते हैं। क्या, मैंने कहा उड़ने वाले स्तनधारी आते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम किसकी बात करें, बैट की बात करें, आप सभी जानते हैं बैट को क्या कहते हैं, चमगादड़ कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्लाइंग मैमल्स जो हैं, जिसे बेसिकली हम बैट कहते हैं, तो ये इसी पर्टिकुलर जो है ऑर्डर के सदस्य होते हैं, मेंबर होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पर अगर इसके वृषण की बात करें, यहाँ पे इसके टेस्टिस की बात करते हैं, तो टेस्टिस कैसा होता है, मैंने कहा अब इसका टेस्टिस एब्डोमिनल होगा। देखिए यहाँ पे कुछ एक स्पेसिफिक पॉइंट है। यहाँ पे देखिए ये जो है स्टार्टिंग में मैंने कहा यूथीरियंस तो होते हैं, लेकिन यूथीरियंस में भी बेसिकली इसके जो टेस्टिस की बात करते हैं वो उदर गुहा में मिलते हैं। एक्स्ट्रा एब्डोमिनल कंडीशन की बात करें तो वो नहीं देखने को मिलेगा, ये हमें क्या मिलेगा, एब्डोमिनल देखने को मिलेगा। मतलब ये बाहर नहीं होते हैं, इसमें वृषण एब्डोमिनल कैविटी से एब्डोमिनल कैविटी के अंदर ही होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सीधा सा फर्स्ट एग्जांपल यहाँ पे आपको दिख रहा है इस ऑर्डर का, वो क्या है? टेरोपस। क्या है? टेरोपस। यहाँ पे पी साइलेंट होता है। तो टेरोपस क्या होता है कि फ्लाइंग फॉक्स, इसका कॉमन नेम क्या होता है? इसका कॉमन नेम होता है फ्लाइंग फॉक्स, ठीक है। इसे फ्लाइंग फॉक्स कहते हैं, जो कि इसी पर्टिकुलर कायरोप्टेरा का क्या है, मेंबर है। और ये किस प्रकार के प्रकृति, किस प्रकार के टेंडेंसी को शो करते हैं? मैंने कहा ये फ्रूगीवोरस होते हैं। कैसे होते हैं? फ्रूगीवोरस होते हैं। बेसिकली ये क्या खाते हैं? मैंने कहा ये बेसिकली फ्रूट को खाते हैं, फल को खाने वाले फल भक्षी होते हैं। क्या होते हैं? फल भक्षी होते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, इसीलिए इसे फ्रूगीवोरस कहते हैं, ठीक है। तो हमने टेरोपस या फ्लाइंग फॉक्स, फ्रूगीवोरस के बारे में स्टडी किया। अब देखिए इसी का सेकेंड एग्जांपल आपको दिख रहा है डेस्मोडस, ठीक है। अब ये डेस्मोडस जो है इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं वैम्पायर बेट। क्या कहते हैं? ये एक वैम्पायर बेट है जो ब्लड को शक करने के लिए जो है जाने जाते हैं, फेमस होते हैं। और चूंकि ब्लड सकिंग नेचर होता है, और ब्लड सकिंग नेचर को हम बायोलॉजी में क्या कहते हैं, एक स्पेशल टर्म प्रोवाइड करते हैं, इसे कहा जाता है सेंग्यूवोरस। सेंग्यूवोरस को क्या कहते हैं कि रक्त को जो चूसने वाले होते हैं, ठीक है, रक्त को शक करने वाले, इसको चूसने वाले, या फिर इसी को कह सकते हैं हम क्या, इसको कह सकते हैं ब्लड सकिंग। ये कैसे होते हैं? ये बेसिकली ब्लड सकिंग टाइप के होते हैं, ठीक है। तो देखिए आपने यहाँ पे देखा कि डेस्मोडस जो होता है वो वैम्पायर वेट कहलाते हैं, और वैम्पायर वेट के साथ साथ हम इसे क्या कहते हैं, ये सेंग्यूवोरस टाइप के होते हैं, रक्त को चूसने का कार्य करते हैं, ब्लड सक करने का वर्क करते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने सेकेंड ऑर्डर के बारे में, कायरोप्टेरा के बारे में स्टडी किया, जिसमें आने वाले टेरोपस और डेस्मोडस के बारे में स्टडी किया। अब मैं आपको यहाँ पे थर्ड बताने, थर्ड ऑर्डर के बारे में बताने वाला हूं। बेसिकली क्लास तो यहाँ पे क्या है, क्लास तो यहाँ पे मेमल है, उसमें सब क्लास थर्ड है। थर्ड कौन सा है? थर्ड है यूथीरिया। यूथीरिया में थर्ड ऑर्डर के बारे में पढ़ रहे हैं, और ये क्या है, रोडेंशिया। क्या है ये? रोडेंशिया क्लास, क्लास जो है बेसिकली मेमल है, और रोडेंशिया क्या है, यहाँ पे ऑर्डर है। तो रोडेंशिया गन के बारे में पढ़ें, इसमें क्या होता है बेसिकली अब तक हम जो भी ऑर्डर पढ़ चुके हैं, गन पढ़ चुके हैं, उन सभी में सबसे लार्जेस्ट ऑर्डर कंसीडर किया जाता है, ठीक है। तो रोडेंशिया जो ऑर्डर है वो क्या है, लार्जेस्ट ऑर्डर है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट कैरेक्टर क्या है, देयर इंसाइजर ग्रो कॉन्स्टेंटली। आप जानते हैं इंसाइजर क्या होते हैं? आप सभी को पता है, हमने बेसिक पॉइंट में जब we studied about the teeth, हमने दांत के बारे में स्टडी किया था, मैंने टीथ का classification on the basis of their shape and the function बताया था। शेप के बेसिस पे जो हेटेरोडोंट होते हैं या विषमदंती होते हैं, उसमें कार्य के आधार पे इंसाइजर प्रकार के टीथ होते हैं। जैसे हमने आईसीपीएम, इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर तरह के पढ़े थे। तो इसमें बेसिकली जो इंसाइजर प्रकार के टीथ होते हैं, ये बेसिकली इसका आप जानते हैं इसका वर्क क्या होता है, कटिंग का होता है। ये फूड के पार्टिकल्स को कट करते हैं। तो इसमें देयर इंसाइजर ग्रो कॉन्स्टेंटली, यहाँ पे नियमित रूप से या नियत रूप से कॉन्स्टेंटली यहाँ पे इनमें पाए जाने वाले जो इंसाइजर प्रकार के टिथ होते हैं वो क्या होते हैं, ग्रो करते हैं, वृद्धि को दर्शाते हैं, डेवलप होते रहते हैं। यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल है यहाँ पे गिनी पिग। फर्स्ट एग्जाम्पल क्या है, फर्स्ट एग्जाम्पल यहाँ पे है गिनी पिग। और गिनी पिग का कॉमन नेम क्या है, मैंने कहा इसे कहा जाएगा केविया। क्या कहते हैं इसे, इसे केविया कहते हैं। तो गिनी पिग को कॉमनली क्या कहा जाएगा, इसे केविया कहते हैं। और देखिए हम यहाँ पे बेसिकली रोडेंशिया ऑर्डर के बारे में पढ़ रहे थे, लार्जेस्ट ऑर्डर है, इसमें पाए जाने वाले इंसाइजर प्रकार के टीथ जिसका वर्क कटिंग का होता है, ये डेवलप होते रहते हैं कॉन्स्टेंटली, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे एक सिंगल एग्जाम्पल के बारे में डिस्कस किया जिसे क्या कहते हैं, गिनी पिग कहते हैं। और इसी गिनी पिग को कॉमनली सामान्य रूप से हम केविया कहते हैं, ठीक है। हमने इतने सारे पॉइंट को डिस्कस करने के बाद सीधे हम यहाँ पे इसमें आने वाले नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए क्या है, मैंने कहा देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट एग्जाम्पल होता है स्टूडेंट बेसिकली क्या दिया हुआ है, यहाँ पे जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है ये है यहाँ पे डायोपोडोमिस, ठीक है। यहाँ पे क्या है, डायोपोडोमिस की बात करते हैं, जिसका कॉमन नेम क्या होता है, मैंने देखिए यहाँ पर ये कॉमन नेम होता है इसका कंगारू रैट। क्या होता है इसका कॉमन नेम जो है इस स्पीसीज का, जो कि रोडेंशिया ऑर्डर में आते हैं, इसे क्या कहते हैं, कंगारू रैट कहते हैं। और इसके हैबिटेट के बेसिस पे बोला है इसे और क्या कहते हैं, कंगारू रैट को ही कहते हैं डिजर्ट रैट। क्या कहते हैं इसे, इसे डिजर्ट रैट कहते हैं। डिजर्ट का मीनिंग क्या होता है, मतलब ऐसी जगह जहां पर जो है लेक ऑफ वाटर, वाटर कम देखा जाए, जलाभाव वाले जो क्षेत्र होते हैं, बेसिकली ये क्या नहीं करते, मैंने कहा ये जो है नेवर ड्रिंक वाटर, ये कभी भी जो है जल को यहाँ पे जलपान नहीं करते या फिर ये पानी को नहीं पीते हैं, वाटर को ड्रिंक नहीं करते हैं। और इसे हमने कहा क्या, इसे हमने कहा कंगारू रेट। और कंगारू रेट चूंकि यहाँ पे कभी पानी नहीं पीते इसीलिए क्या कहेंगे इसे, डेजर्ट रेट कहेंगे। ये जलाभाव वाले क्षेत्र में भी आसानी से रह सकते हैं, ठीक है। ये उनमें पाए जाने वाला एडेप्टेशन होता है, अनुकूलन होता है, जो उनको एडवर्स कंडीशन जैसे कि डेजर्ट एरिया में भी रहने के लिए क्या करता है, कैपेबिलिटी या क्षमता प्रोवाइड करता है। इसके साथ साथ हमने कहा कि ये कंगारू रैट को ही क्या कहते हैं, डायोपोडोमिस कहते हैं। सेकंड एग्जांपल हो गया। थर्ड एग्जांपल हमने डिस्कस किया यहाँ पे है स्क्विरल, ठीक है। यहाँ पे स्क्विरल जो होते हैं वो भी इसी पर्टिकुलर रोडेंशिया ऑर्डर में ही आते हैं। और लास्ट एग्जांपल क्या है, हॉर्स रैट, ठीक है। यहाँ पे हाउस रैट, सॉरी यहाँ पे हाउस रैट की बात करते हैं तो यहाँ पे जो घरेलू या घर में पाए जाने वाले रैट की बात करें, इसे क्या कहेंगे, इसे रेटस कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, रेटस कहते हैं, जिसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, इसके साइंटिफिक नेम में जो जेनरिक नेम होता है और स्पेसिफिक नेम होता है, मतलब जातीय नाम और वंशीय नाम दोनों एक जैसे होते हैं। और बेसिकली इसे क्या कहते हैं, रेटस रेटस कहते हैं, जो कि हाउस रैट होते हैं, ठीक है। तो रेडेंशिया ऑर्डर में पढ़ने आने वाले जो भी यहाँ पे बेसिकली आपको यहाँ पे एग्जाम्पल थे, हमने क्या कर लिया है, डिस्कस कर लिया है। अब सीधे हम लीड करते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर ऑर्डर की तरफ। देखिए ये क्या है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है फॉलीडोटा, ठीक है। अगर यहाँ पे नेक्स्ट ऑर्डर फॉलीडोटा गण की बात करते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट क्या दिया हुआ है कि यहाँ पर क्या अब्सेंट होता है, यहाँ पर टिथ अब्सेंट होता है। और इसमें पाए जाने वाले अगर टंग की बात करते हैं, जीवा की बात करते हैं, तो ये कैसे होते हैं, मैंने कहा इसमें पाए जाने वाले टंग जो है वो लंबे होते हैं या फिर लॉन्ग होते हैं, ठीक है। फर्स्ट कैरेक्टर टिथ अब्सेंट है लेकिन पाए जाने वाले जीवा कैसे हैं, लंबे होते हैं। किस गण की बात कर रहे हैं, किस ऑर्डर की बात कर रहे हैं, फॉलीडोटा ऑर्डर की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे करेक्टर जो आपको देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, कुछ एक हॉर्नी प्लेट, कुछ एक कांटेदार पट्टिका जैसी कुछ संरचनाएं पाई जाती हैं। हॉर्नी प्लेट का पाया जाना भी यहाँ पे फॉलीडोटा वर्ग के सदस्यों का ही क्या है, अभिलाक्षणिक गुणधर्म होता है। देखिए यहाँ पे हम देखेंगे क्लॉ मतलब नखर या फिर कुछ एक नाखून के समान कर्व लाइक जो स्ट्रक्चर होते हैं ये प्रेजेंट होते हैं। और ये काफी क्या होते हैं, मैंने कहा ये काफी पावरफुल होते हैं, मतलब यहाँ पे शक्तिशाली होते हैं। मैंने कहा क्लॉ भी पाए जाते हैं, कुछ एक मुड़े हुए क्लॉ, बेसिकली ये कुछ इस प्रकार के यहाँ पे क्या होते हैं, यहाँ पे क्लॉ या फिर नाखून पाए जाते हैं और ये जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल नेचर के होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर एग्जाम्पल की बात करें इस फॉलीडोटा क्लास या फिर ऑर्डर में आने वाले जो हम एग्जाम्पल की बात करें तो यहाँ पे एक सिंगल एग्जाम्पल गिवन है जो कि क्या है, मैनिस। अब देखिए ये मैनिस एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, मैं यहाँ पे इसको स्टार मार्क कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ से जनरली आपको मॉड्यूल में क्वेश्चन देखने को मिलेगा कि इसका कॉमन नेम क्या होता है। इसका कॉमन नेम होता है पेंगोलिन। क्या होता है, पेंगोलिन होता है। लेकिन इसका स्पेशल करेक्टर क्या है, ये बेसिकली स्केली एंट ईटर है। देखिए हमने इससे पहले आने वाले सब क्लास में पढ़ा था टेकीग्लोसस के बारे में, वहां पे उसको कहा था क्या, उसको स्पाइनी एंट ईटर कहा था। लेकिन यहाँ पे क्या है, ये है स्केली एंट ईटर। क्यों? क्योंकि हमने प्रीवियस लेक्चर में ये डिस्कस किया था कि मैमल्स पे बेसिकली उसके बॉडी पे हेयर्स प्रेजेंट हो सकते हैं। समटाइम कुछ सदस्यों में ये हेयर, स्केल्स और स्पाइंस में भी मॉडिफिकेशन शो कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये जो स्केल्स होते हैं बेसिकली किस में प्रेजेंट है, मैंने कहा एंट ईटर, जिसे बेसिकली क्या कहते हैं, मैनिस कहते हैं। इसका कॉमन नेम पेंगोलिन भी होता है और इसके बॉडी पे हेयर्स जो हैं वो रूपांतरण दर्शाते हैं सल्क में, ठीक है। तो स्केली को क्या कहते हैं, शल्की कहते हैं, सल्की एंट ईटर कहते हैं, ठीक है। अब सीधे हम नेक्स्ट ऑर्डर की तरफ लीड करते हैं। इट इज अबाउट द, यहाँ पे है लेगोमोर्फा। लेगोमोर्फा जो ऑर्डर होता है इसके बारे में हमें क्या पढ़ना होता है कि ये क्या होते हैं, एक्सक्लूसिवली मतलब ये कंप्लीटली पूर्ण रूप से कैसे होते हैं, ये हर्बीवोरस होते हैं। हर्बीवोरस मतलब ये बेसिकली क्या कहेंगे, इसे कहेंगे बेसिकली जो भी यहाँ पे प्लांट ईटर होते हैं, क्या होते हैं, जो भी यहाँ पे प्लांट ईटर होते हैं, मतलब यहाँ पे अपने फूड सोर्स जो होता है बेसिकली कोई भी प्लांट हो सकता है, तो यहाँ पे बिल्कुल शाकाहारी जो है नेचर के होते हैं, फ्लैश ईट नहीं करते हैं, मांस को नहीं खाते हैं। मांस को खाने वाले को कहते हैं कार्निवोरस, ठीक है। यहाँ पे हर्बीवोरस के बारे में बताया गया है, प्लांट ईटर कहते हैं, जो कि यहाँ पे लेगोमोर्फा ऑर्डर में हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए सीधे हम बात करते हैं इसमें अगर केनाइंस टाइप के टीथ की बात करें तो ये यहाँ पर क्या होते हैं, अब्सेंट होते हैं। केनाइंस टीथ वही जो बेसिकली टीयरिंग मतलब फूड पार्टिकल्स को जो है यहाँ पे टीयर करने के लिए, उसको फाड़ने के लिए जो है इसको स्मॉल पार्टिकल्स में डिवाइड करने के लिए प्रेजेंट होते हैं, यहाँ पे केनाइंस अब्सेंट होते हैं। लेकिन बेसिकली ये क्या फॉर्मेशन करते हैं, मैंने कहा ये डाइजमेटा फॉर्म करते हैं। देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टर्म आ गया, केनाइंस अब्सेंट, लेकिन किसका फॉर्मेशन कर रहे हैं, ये डाइजमेटा टाइप के जो है टीथ का फॉर्मेशन कर रहे हैं, जिसमें केनाइंस क्या होते हैं, अब्सेंट होते हैं, और नेचर क्या है, प्रकृति क्या है, हर्बीवोरस होते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर very first example, first example क्या है, यहाँ पे है फर्स्ट एग्जांपल ऑरिक्टोलेगस। ऑरिक्टोलेगस किसको कहते हैं, मैंने कहा रैबिट को कहते हैं। किसको कहते हैं, रैबिट को कहते हैं। कभी आपने रैबिट को जो है फ्लैश ईट करते हुए, मांस खाते हुए नहीं देखा होगा। ये टोटली शाकाहारी प्रकृति के होते हैं, भो, भोजन के स्रोत के आधार पे ये क्या होते हैं, प्लांट ईटर होते हैं। अब देखिए नेक्स्ट एग्जांपल क्या है, नेक्स्ट एग्जांपल है लेपस। लेपस को क्या कहते हैं, हेयर कहते हैं। ठीक है, जो खरहा होते हैं जिसे बेसिकली कहते हैं। तो यहाँ पर हम सीधे लीड करते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर यहाँ पे गन के बारे में, या फिर यहाँ पे हम ऑर्डर के बारे में स्टडी करने वाले हैं, and it is about the Carnivora. अब हम यहाँ पे कार्निवोरा जो गण होता है, जो इससे पहले आने वाले जो ऑर्डर होते हैं उससे ज्यादा डेवलप होते हैं, अति विकसित प्रकार के होते हैं, इसके बारे में हम देखते हैं। देखिए कार्निवोरा जो ऑर्डर होता है बेसिकली ये कैसे होते हैं, मैंने कहा ये एक्टिव एंड द पावरफुल जो कार्निवोरस एनिमल्स होते हैं वो इसी पर्टिकुलर ऑर्डर में आते हैं। जो भी फ्लैश ईटर, अब हम देखिए यहाँ पे प्लांट ईटर ना बोल के इसको क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे फ्लैश ईटर। क्या बोलेंगे, फ्लैश ईटर बोलेंगे। तो यहाँ पे फ्लैश को खाने वाले, मांस को खाने वाले, मीट को खाने वाले जो एनिमल्स होते हैं वो क्या होते हैं, पावरफुल, शक्तिशाली होते हैं, और ये इसी पर्टिकुलर ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, गन से संबंधित होते हैं। देखिए कैनाइंस की बात करें, कैनाइंस प्रकार के टीथ अब यहाँ पे प्रेजेंट होता है। क्यों? क्योंकि बेसिकली खाते क्या है, ये फ्लैश खाते हैं, और फ्लैश को बेसिकली क्या करने के लिए, टीयर करने के लिए, इसको फाड़ने के लिए किसकी आवश्यकता है, मैंने कहा इस कैनाइन टाइप के टीथ की आवश्यकता है, क्योंकि कैनाइन टीथ ही यहाँ पे कौन सा फंक्शन शो करते हैं, मैंने कहा ये फूड पार्टिकल्स को टीयर करते हैं, उसको फाड़ने का, स्मॉल पार्टिकल्स में डिवाइड करने का वर्क करते हैं। अब देखिए यहां पर बेसिकली होता है प्रेजेंस ऑफ क्रेसिनियल। यहां पे देखिए, यहां पे है कैर्नेसियल टीथ। अब ये कैर्नेसियल टीथ क्या होते हैं मैं आपको बता दूं, ऐसे टीथ जहां पर बेसिकली अपर मोलर जो होते हैं, अपर मोलर या प्री मोलर और लोअर प्री मोलर जो होते हैं वो क्या होते हैं, अब्सेंट होते हैं। तो यहां पर देखिए मैंने कहा ये कैसे होते हैं, ये होते हैं कैर्नेसियल टीथ रखने वाले एनिमल। ठीक है, ऐसे एनिमल जिसके टीथ में अपर और लोअर जो में प्रीमोलर और मोलर नहीं पाए जाते हों, उसे क्या कहते हैं, कैर्नेसियल टीथ कहते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि मेमोरी ग्लैंड्स आर एब्डोमिनल. अब ये क्या है, मैंने कहा यहाँ पर मेमोरी ग्लैंड्स क्या होते हैं, एब्डोमिनल होते हैं, मतलब उदर गुहा से संबंधित होते हैं। सीधे एग्जाम्पल की तरफ लीड करते हैं।
वेरी फर्स्ट एग्जांपल आप देख रहे हैं, ये क्या है? लेपर्ड है। लेपर्ड का आप जानते हैं, यहाँ पे लेपर्ड जो होता है इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? मैंने कहा इसका साइंटिफिक नेम होता है पेंथेरा पार्डस। क्या होता है? पेंथेरा पार्डस कहते हैं। लेकिन लेपर्ड के साथ साथ अगर लॉयन शेर की बात करें, इसे क्या कहते हैं? पेंथेरा लियो कहते हैं। इसके बारे में तो आपको जनरली पता भी होगा। मैंने कहा लॉयन जो है इसका कॉमन, बेसिकली अगर साइंटिफिक नेम की बात करते हैं तो ये है पेंथेरा लियो, जबकि जो लेपर्ड होते हैं उसका क्या होता है? पेंथेरा पार्डस होता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर टाइगर की बात करें इसे क्या कहते हैं? टाइगर को देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, टाइगर को कहते हैं पेंथेरा टिग्रिस। क्या कहते हैं? पेंथेरा टिग्रिस कहते हैं, इसे हिंदी में बाघ कहते हैं। लियो को क्या बोलते हैं? पेंथेरा लियो को हम कहते हैं लोयन, शेर कहते हैं। लेपर्ड को क्या कहते हैं? यहाँ पे पेंथेरा पार्डस कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे डॉग, डॉग भी इसी पर्टिकुलर कैटेगरी में कार्निवोरा नेचर के होते हैं और ये बेसिकली डोमेस्टिक डॉग की बात करते हैं। डोमेस्टिक डॉग है, डॉग का यहाँ पे साइंटिफिक नेम क्या होता है? कैनिस फैमिलियस। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं कैनिस फैमिलियस कहते हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पे और कुछ एग्जाम्पल की बात करेंगे। यहाँ पे चीता की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? चीता की बात करते हैं, जिसे क्या कहते हैं यहाँ पे एसिनोनिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? एसिनोनिक्स कहते हैं। And it is extinct animal of the India, और ये इंडिया में हमारे कंट्री में नहीं पाए जाते हैं। कौन? मैंने कहा चीता। बेसिकली ये क्या हो चुके हैं? विलुप्त हो चुके हैं। एक्सटिंक्ट का मतलब क्या होता है? मैंने कहा विलुप्त हो जाना। तो हम यहाँ पे कार्निवोरा जो गण है इसमें आने वाले मेंबर के एग्जाम्पल डिस्कस कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल पढ़ते हैं जो कि क्या है? House cat. House cat मतलब बिल्ली का जो आप यहाँ पे साइंटिफिक नेम डिस्कस करें ये क्या होते हैं? मैंने कहा डोमेस्टिक जो भी कैट होती हैं उसका साइंटिफिक नेम फेलिस डोमेस्टिकस होता है। क्या होता है? फेलिस डोमेस्टिकस। जबकि डॉग का क्या था? कैनिस फैमिलियस था, ठीक है। तो हमने यहाँ पे सारे स्पीसीज के बारे में देखा। तो जनरली कार्निवोरा जो है बेसिकली ऑर्डर में आते हैं, ठीक है। अब इसी से पर्टिकुलर यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड डिस्कस करने वाले हैं जो कि है यहाँ पे नेक्स्ट पर्टिकुलर जो यहाँ पे ऑर्डर होता है, वंश होता है, इसके बारे में ये पॉइंट गिवन है, हम इसे हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑर्डर है ये क्या है? It is about order Cetacea, ठीक है। यहाँ पे सीटेसी की बात करते हैं तो कि सीटेसी जो गण होते हैं, ऑर्डर होते हैं, इसमें कौन-कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि ये कैसे होते हैं, ये जो है समुद्री जल में पाए जाते हैं। किसमें? मैंने कहा ये सी वाटर में मिलते हैं। किसमें मिलते हैं ये? सी वाटर में। सी वाटर मतलब समुद्री जल में पाए जाते हैं। और ये कैसे दिखते हैं? मैंने कहा it is just like a fish, fish like marine जो मैमल्स होते हैं जो कि समुद्री जल में पाए जाते हैं।
वो इस पर्टिकुलर गण के सदस्य होते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके बाद यहाँ पर और क्या होता है, मैंने कहा यहाँ पे फोर लिम्ब जो है मॉडिफाई हो जाता है और ये जो है रूपांतरण को दर्शा करके क्या बनाता है, मैंने कहा ये पेडल्स लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। और ये जो पेडल्स होते हैं ये किसमें हेल्प करते हैं, मैंने कहा ये स्विमिंग में, तैरने में क्या करते हैं, स्विम करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। अब देखिए ये सीटेसी ऑर्डर की बात किया हमने, तो यहाँ पर ये कैसे इनका अपीयरेंस कैसे होता है, फिश लाइक दिखाई देते हैं, सी वाटर में मिलते हैं। साथ साथ हमने देखा कि इसमें फोर लिम्ब अग्र यहाँ पे पाद की बात करते हैं तो वो मॉडिफाई होकर के पेडल्स बनाते हैं, जो कि कौन सा वर्क कर रहे हैं, जो कि स्विमिंग का वर्क करते हैं, ठीक है। साथ साथ हमने ये देखा कि यहाँ पर क्या एब्सेंट होता है, देखिए यहाँ पर hair, absence of hair and the skin gland, यहाँ पर इनके त्वचा पे हेयर मतलब यहाँ पे रोम नहीं पाए जाते, साथ साथ यहाँ पे त्वचा पे पाए जाने वाली ग्रंथियां भी नहीं पाई जाती। यहाँ पे टेस्टिस की बात करें तो ये कैसे होते हैं, एब्डोमिनल होते हैं, एक्स्ट्रा एब्डोमिनल नहीं होते हैं, ये उदर गुहा के इनसाइड मतलब अंदर पाए जाते हैं। यहाँ पे देखिए ये इंपॉर्टेंट करेक्टर है जिसे मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं, मैंने यहाँ पे डबल स्टार मार्क किया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक स्पेशल टाइप के स्ट्रक्चर की बात करेंगे जिसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं ब्लबर। क्या कहते हैं इसे, ब्लबर कहते हैं। डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा कि ब्लबर जो है वो किस पर्टिकुलर ऑर्डर में पाए जाने वाला अभिलाक्षणिक गुणधर्म है, your answer will be about Cetacea order, ठीक है। अब देखिए यहां पर क्या दिया हुआ है, थिक लेयर, एक मोटी स्तर प्रेजेंट है, किसकी, मैंने कहा फैट की, जो वसा है उसके एक मोटे स्तर का पाया जाना कहां पर, मैंने कहा बेलो द स्किन, मतलब यहाँ पे स्किन के नीचे जो है अगर वसा का एक मोटा स्तर प्रेजेंट होता है, इसे क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं ब्लबर कहते हैं, ठीक है। और ब्लबर कहाँ पाए जाएंगे, मैंने कहा यहाँ पे सीटेसी ऑर्डर में मिलते हैं। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे क्या है, ब्लू व्हेल। क्या है, ब्लू व्हेल है। को ही हम बेसिकली यहाँ पे साइंटिफिक नेम क्या है, साइंटिफिकली इससे हम वैज्ञानिक नाम जो अगर बात करें ये होता है बेलेनोप्टेरा। क्या होता है, बेलेनोप्टेरा मस्क्यूलस। क्या होता है, बेलेनोप्टेरा मस्क्यूलस होता है। और ब्लू व्हेल क्या होते हैं, मैंने कहा ये सबसे लार्जेस्ट लिविंग एनिमल है, ठीक है। और यहाँ पे लार्जेस्ट लिविंग एनिमल है और इसका वेट की बात करें तो वेट कितना होता है, डेढ़ सौ टन या फिर 150 टन होता है इसका वेट, ठीक है। अब देखिए मैंने कहा यहां पर first example blue whale, second example हमने कहा यहां पर क्या है, sperm whale, third example dolphin. Dolphin भी हमने यहां पे बेसिकली ये देखा कि डॉल्फिन जो है, अच्छा डॉल्फिन में भी कुछ एक पेडल्स और फ्लिपर्स लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि एवीज में पाए जाने वाले जो एक मेंबर हमने पढ़ा था पेंगुइन, तो पेंगुइन से जो यहाँ पे पेंगुइन की जो फ्लिपर्स होते हैं और डॉल्फिन के जो फ्लिपर्स होते हैं वो एनालोगस समवर्ती अंग होते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ पे बेसिकली ये समवर्ती अंग क्यों होते हैं, क्योंकि ये दोनों में पाए जाने वाले डॉल्फिन और पेंगुइन में पाए जाने वाले जो उनके फ्लेपर्स होते हैं वो बिल्कुल समवृत्ति होते हैं, एनालोगस होते हैं, ठीक है। और दोनों ही तैरने के काम आते हैं, उनका कार्य समान है लेकिन ओरिजिन क्या होता है, अलग-अलग होता है। देखिए हम इसी पर्टिकुलर यहाँ पे नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ लीड करते हैं। यहाँ पे जो नेक्स्ट यहाँ पे ऑर्डर होता है ये क्या दिया हुआ है, मैंने कहा it is about the order Proboscideae, ठीक है। यहाँ पे अगर हम नेक्स्ट ऑर्डर की बात करें, ये क्या है, नेक्स्ट ऑर्डर नेक्स्ट गन दिया हुआ है यहाँ पे प्रोबोसिडी के बारे में। ये कैसे होते हैं, मैंने कहा ये टेरेस्ट्रियल होते हैं। कैसे होते हैं ये, टेरेस्ट्रियल होते हैं। इसका मतलब ये है कि ये स्थलीय प्रकार के होते हैं। कैसे होते हैं ये, ये स्थलीय प्रकार के होते हैं और ये जो है लार्ज बड़े साइज के होते हैं और भारी एनिमल होते हैं, हैवी एनिमल्स होते हैं। साथ साथ इसमें कहेंगे कि क्या प्रेजेंट होता है इसमें, मैंने कहा इसमें जो है पिन्नी, मतलब ईयर पिन्नी जो है मध्य खंड से संबंधित जो भाग है यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। ये काफी बड़े होते हैं, क्या होते हैं, वेरी लार्ज होते हैं। और किसकी तरह होते हैं, मैंने कहा ये पंखे के समान होते हैं, फैन लाइक होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पाए जाने वाले पिन्नी जो हैं वो बहुत ज्यादा लार्ज साइज के हैं। साथ साथ यहाँ पे हम ये कह रहे हैं कि ये फैन लाइक होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कैरेक्टर को डिस्कस करने वाले हैं इसी प्रोबोसिडी पर्टिकुलर ऑर्डर में। ये क्या है, मैंने कहा प्रेजेंस ऑफ प्रोबोसिस, ठीक है। यहाँ पे कुछ एक सुंडिका जैसे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं। मैंने कहा presence of proboscis which is modified upper lip and the nose. अब देखिए यहाँ पे प्रोबोसिस के समान कुछ एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं और ये जो प्रोबोसिस होता है स्टूडेंट बेसिकली इसके बारे में क्या कहते हैं कि ये जो प्रोबोसिस है वो मॉडिफिकेशन शो करता है। मॉडिफिकेशन शो करता है किसमें, अपर लिप में। किसमें, अपर लिप में। और साथ साथ यहाँ पे नोज में क्या करता है, मॉडिफिकेशन शो करता है। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट कैरेक्टर पढ़ते हैं। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, इसी प्रोबोसिडी के बारे में दिया हुआ है कि प्रेजेंस ऑफ टस्क। टस्क क्या होते हैं, टस्क जो है बेसिकली यहाँ पे एलिफेंट की बात करें तो उसमें पाए जाने वाले टिथ को क्या कहते हैं, टस्क कहते हैं। तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पे टस्क प्रेजेंट होता है which are modified into the upper incisor, जो कि यहाँ पे टिथ के ही पार्ट होते हैं। अपर जो में प्रेजेंट जो इंसाइजर्स स्थित होते हैं जो कि कटिंग का वर्क करते हैं उसमें मॉडिफाई हो जाते हैं। देखिए टेस्टिस यहाँ पर भी क्या है, एब्डोमिनल है। नेक्स्ट पर्टिकुलर एग्जांपल की बात करें, सीधा सा एग्जांपल है एलिफेंट, क्योंकि एलिफेंट में ही क्या होता है, टस्क होता है, जिसका इकोनॉमिकल इंपोर्टेंस भी होता है, आर्थिक महत्व भी होता है। बहुत सारे जो, जो कॉस्टली यहाँ पे आभूषण होते हैं उसे बनाने के लिए टस्क का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखिए इंडियन एलिफेंट एलिफस, क्या कहते हैं इसे, एलिफस कहते हैं। इसकी बात करें या फिर हम अफ्रीकन एलिफेंट की बात करें जिसका यहाँ पे साइंटिफिक नेम क्या होता है, लॉक्सोडोंटा अफ्रीकिना। क्या होता है, लॉक्सोडोंटा अफ्रीकिना होता है। यहाँ पे टू स्पीसीज के बारे में देखा। यहाँ पे देखिए हम नेक्स्ट ऑर्डर की बात करते हैं। नेक्स्ट ऑर्डर क्या है स्टूडेंट, बेसिकली ये आपको दिखाई दे रहा है ऑर्डर आर्टियोडेक्टाइला।
ऑर्डर आर्टियोडेक्टाइला गण की बात करते हैं तो इसमें पाए जाने वाले लेग्स कैसे होते हैं, लंबे होते हैं, ठीक है। बिल्कुल नॉर्मल से कैरेक्टर्स है जिसे हमें क्या करना है, स्टडी करना है, थ्योरी का पार्ट है। बेसिकली यहाँ पे देखिए क्या प्रेजेंट होता है। अगर यहाँ पे इनमें पाए जाने वाले डिजिट्स की बात करते हैं, इसमें पाए जाने वाले उंगलियों की बात करते हैं तो दो से चार प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो दो से चार यहाँ पे डिजिट्स या फिर उंगलियां पाई जाती हैं। इनके पैर कैसे होते हैं, लंबे होते हैं। हम यहाँ पे आर्टियोडेक्टाइला ऑर्डर की बात कर रहे हैं। First example, very first example है ओविस। ओविस मतलब यहाँ पे सिप मतलब भेड़ की बात कर रहे हैं, इसी में आते हैं। साथ साथ अगर कैमल की बात करें जिसमें पाए जाने वाले आरबीसी जो है केंद्रक युक्त होते हैं, अपवाद था, हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा था। तो कैमल जिसे कहते हैं कैमेलस, ठीक है, इसमें पाए जाने वाले आरबीसी में क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, इसीलिए इसमें केंद्रक युक्त न्यूक्लिएटेड आरबीसी प्रेजेंट है। मैंने कहा गॉट, बकरी की बात करें इसे कहते हैं कैप्रा। सेकेंड क्या है, मैंने कहा उसके बाद नेक्स्ट है कौ। कौ का यहाँ पे साइंटिफिक नेम क्या होता है, बॉस इंडिकस। क्या होता है, बॉस इंडिकस। फिर मैंने कहा यहाँ पे नील गाय, नील गाय भी इसी ही पर्टिकुलर ऑर्डर में आते हैं, क्योंकि इसमें आपने देखा होगा पैर लंबे होते हैं, दो से चार उंगलियां होती हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है जिराफ। जिराफ क्या है, it is a largest heart and largest oesophagus. देखिए बेसिकली इसमें जिराफ में क्या प्रेजेंट होता है, सबसे अधिक बड़े आकार के हृदय और सबसे अधिक बड़े आकार के जो है ग्रासनाल का पाया जाना जिराफ का इंपॉर्टेंट करेक्टर है। Musk deer, musk deer important यहाँ पे एग्जाम्पल होते हैं और इसमें पाए जाने वाले इरेथ्रोसाइट जो है उसका साइज सबसे कम होता है। तो मस्क डियर जो है इसी आर्टियोडेक्टाइला जो ऑर्डर है उसी का मेंबर है और इसमें स्मॉलेस्ट आरबीसी प्रेजेंट है। अब सीधे लीड करते हैं हम नेक्स्ट पर्टिकुलर ऑर्डर की तरफ और ये क्या है, ऑर्डर पेराइसोडेक्टाइला। क्या है, मैंने कहा ये है ऑर्डर पेराइसोडेक्टाइला। देखिए इस ऑर्डर में हमें क्या-क्या पढ़ना होता है, मैं आपको बता दूं कि इस ऑर्डर में हमें बेसिकली ये पढ़ना है कि इसमें आने वाले जो भी एनिमल्स होते हैं उसमें केनाइन्स प्रकार के जो टिथ होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत स्मॉल होते हैं। इसी केनाइन का काम क्या होता है, टीयरिंग, फाड़ने का वर्क होता है। यहाँ पे स्मॉल होता है या फिर ये पूरा तरह से क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। अगर यहाँ पे उंगलियों की बात करें तो पिछले वाले जो वो देखा था हमने ऑर्डर, वहां पे दो से चार थे, यहाँ पे कितने होते हैं, वन टू थ्री डिजिट होते हैं। और इसी पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर डिजीज में क्या होते हैं, इनके उंगलियों में कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर होते हैं जिसे कहते हैं हूप्स। क्या कहते हैं इसे, हूप्स कहते हैं, ठीक है। अब देखिए ये कैसे होते हैं, मैंने कहा ये फास्ट रनर होते हैं, तेजी से दौड़ने वाले होते हैं। और यहाँ पर अगर बात करें थर्ड डिजिट की, वो किसको टच करते हैं, मैंने कहा ये तेजी से दौड़ते हैं और इसमें पाए जाने वाले केवल तीसरी उंगली ही यहाँ पे अर्थ के सरफेस को, पृथ्वी को क्या करती है, गमन के दौरान टच करती है, ठीक है, केवल थर्ड डिजिट ही टच करेगी। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे बढ़ते हैं कि इसमें अगर बात करें हॉर्न्स की, तो यहाँ पे हॉर्न्स क्या होते हैं, अब्सेंट होते हैं, नहीं पाए जाते। एग्जाम्पल, सीधे एग्जाम्पल की तरफ जाते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है हॉर्स, जिसे क्या कहते हैं, इक्वस कैबेलस। क्या कहेंगे इसे, इक्वस कैबेलस कहेंगे। सेकंड एग्जांपल क्या है? डंकी। डंकी को क्या कहेंगे? इक्वस एसिनस कहेंगे। अगर यहाँ पे थर्ड एग्जांपल की बात करें, यह है जेब्रा। इसका, इसका जो है साइंटिफिक नेम क्या होता है? इसे कहते हैं इक्वस जेब्रा, ठीक है। अब देखिए लास्ट एग्जांपल है यहाँ पे राइनोसिरस, जिसे हम कहते हैं सिंगल हॉर्न गेंडा। अब देखिए बेसिकली यहाँ पे हम बात करें कि हॉर्न तो यहाँ पे क्या होता है? अब्सेंट है, लेकिन एक सिंगल स्पीसीज है इसी पर्टिकुलर पेराइसोडेक्टिला गण में जिसमें क्या प्रेजेंट होता है, जिसमें यहाँ पे हॉर्न या सींग प्रेजेंट होता है, और इसे क्या कहते हैं? राइनोसिरस कहते हैं। और बेसिकली इसका कॉमन नेम होता है गेंडा, तो कहते हैं इसे सिंगल हॉर्न गेंडा। मतलब एक ऐसा स्पीसीज है या ऐसा बेसिकली यहाँ पे एनिमल है जिसमें क्या होता है, एक्सेप्शनली यहाँ पे हॉर्न प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लास्ट ऑर्डर के बारे में हम पढ़ने वाले हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है। हम अगर स्पेशली ह्यूमन बीइंग की बात करें, होमोसेपियंस इसी में आते हैं, प्राइमेट में आते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर यहाँ पे ऑर्डर प्राइमेट्स की बात करते हैं तो प्राइमेट्स में बेसिकली वो सारे एनिमल्स आते हैं जो कि क्या होते हैं, मैंने कहा तो सबसे बुद्धिजीवी होते हैं, मोस्ट इंटेलिजेंट टाइप के जो एनिमल्स हैं वो इसी प्राइमेट में आते हैं। इनके अगर हम बेसिकली किसकी बात करें, मैंने कहा their cranial capacity is the maximum. देखिए क्रेनियल कैपेसिटी क्या है, इसे हम बेसिकली सीसी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो मैंने कहा ये जो सीसी से क्रेनियल कैपेसिटी मतलब यहाँ पे ब्रेन की जो कैपेसिटी होती है उसे हमने कहा क्या, क्रेनियल कैपेसिटी कहते हैं, जो कि नियर अबाउट मैंने कहा 1400 सीसी के नियर अबाउट होता है, और ये ह्यूमन के इवोल्यूशन वाले फेजेस पर डिपेंडेंट करता है। नॉर्मली यहाँ पे 1400 सीसी का दिमाग जो है ह्यूमन बीइंग रखता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर इसके फीमेल की बात करें तो फीमेल जो है वो क्या दर्शाती हैं, यहाँ पे प्राइमेट में आने वाले जो मादा प्रजाति हैं वो आर्तव चक्र मेंस्ट्रुअल साइकिल को रेगुलर बेसिस पे हर 28 डेज के पीरियड पे क्या करती हैं, शो करती हैं ह्यूमन बीइंग के केस में, ठीक है। हालांकि ये मेंस्ट्रुअल साइकिल की टाइमिंग अलग-अलग प्राइमेट में अलग-अलग हो सकते हैं। हमने यहाँ पे स्पेशली ह्यूमन बींग्स की बात की। इसमें सीधे एग्जांपल की बात करते हैं, गिबन। गिबन क्या है, स्मॉलेस्ट एप्स कहते हैं, और बेसिकली यहाँ पे गोरिल्ला आएगा गिबन के साथ साथ गोरिल्ला क्या है, लार्जेस्ट ऐप। लार्जेस्ट एप्स किसे कहते हैं, मैंने कहा गोरिल्ला है। और यहाँ पे स्मॉलेस्ट क्या है, स्मॉलेस्ट यहाँ पे गिबन है। थर्ड एग्जांपल सीधे देखते हैं, monkey. Monkey of the modern world, आधुनिक युग का जो मंकी है, बंदर है, जिसे क्या कहते हैं, स्पाइडर मंकी, इसका कॉमन नेम है। यह हमारा बेसिकली थर्ड एग्जांपल था। सीधे यहाँ पे कुछ लास्ट एग्जांपल देखने वाले हैं। ये क्या है स्टूडेंट, बेसिकली ये है यहाँ पे मंकी, ठीक है। यहाँ पे अगेन मंकी की बात करें, इससे पहले हमने देखा था मंकी ऑफ मॉडर्न वर्ल्ड, जिसे हमने स्पाइडर मंकी कहा। यहाँ पे हम फोर्थ एग्जांपल डिस्कस कर रहे हैं, मंकी ऑफ ओल्ड वर्ल्ड, जिसे क्या कहते हैं, रिसस मंकी कहते हैं। और ये वही मंकी है जिसमें यहाँ पे आर एच फैक्टर की डिस्कवरी हुई थी, ठीक है। आर एच फैक्टर की डिस्कवरी आपने आर एच फैक्टर के बारे में जो है सर्कुलेशन वाले चैप्टर में पढ़ा होगा। जब हम हार्ट वाले चैप्टर के बारे में डिस्कस करते हैं, परिसंचरण तंत्र के बारे में पढ़ते हैं, तो वहां पे लैंडस्टीनर नामक एक वैज्ञानिक थे और विनर, लैंडस्टीनर और विनर ने आर एच सिस्टम की खोज रिसर्च में की थी। जब यहाँ पे एबीओ सिस्टम, अलग-अलग प्रकार के ब्लड ग्रुप पढ़ते हैं, उसके बाद का टॉपिक होता है आर एच सिस्टम। तो इसी रिसर्च मंकी, इसी मंकी ऑफ ओल्ड वर्ल्ड में आर एच सिस्टम की डिस्कवरी हुई थी, मैंने बता दिया। नेक्स्ट एग्जांपल है चिंपांजी। क्या है? चिंपांजी है, इसे पेन कहते हैं और मोस्ट इंटेलिजेंट ऐप कंसीडर किए जाते हैं। सीधे यहां से क्वेश्चन आएगा कि सबसे बुद्धिजीवी ऐप क्या है, आपका आंसर होना चाहिए चिंपांजी। बहुत बार आपको जो है मेडिकल एग्जाम के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में मिलेगा कि चिंपांजी वो स्तनधारी है, मैमल है, जिसे पेन कहते हैं, सबसे ये क्या है, इंटेलिजेंट ऐप होते हैं। अब देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल इसी ही पर्टिकुलर प्राइमेट गन का क्या है, औरंगुटान। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं औरंगुटान कहते हैं इसे। पोंगो इसका कॉमन नेम होता है और इसे हम बेसिकली एक और कॉमन नेम प्रोवाइड कर सकते हैं। ये क्या है? ये है मेन ऑफ फॉरेस्ट, ठीक है। ये बेसिकली क्या है, मैंने कहा यहाँ पे मेन ऑफ फॉरेस्ट, इनके हैबिटेट के बेसिस पे ये नाम दे दिया गया है। यहाँ पे आवास क्या होता है इस प्रकार के स्पीसीज का, औरंगुटान का, मैंने कहा ये जंगल में रहा करते थे, इसीलिए क्या कहते हैं इसे, man of forest. Last example यहाँ पे ह्यूमन बीइंग को लिया है और यहाँ पे होमोसेपियंस के बारे में बताया हुआ है, ठीक है। हमने यहाँ पर क्या-क्या डिस्कस किया, मैंने इस पर्टिकुलर लेक्चर में मैमल्स स्तनधारी वर्ग के क्लासिफिकेशन की बात की, उसको हमने थ्री सब क्लासेस में डिवाइड किया और थर्ड सब क्लास जो यूथीरियंस होते हैं उसको हमने बहुत सारे ऑर्डर में डिवाइड किया, उसमें आने वाली स्पीसीज और उसके कैरेक्टर्स को हमने क्या किया, स्टडी किया, ठीक है। हमने इसी पर्टिकुलर लेक्चर के साथ ये जो हमारा कॉर्डेटा फाइलम है इसके बारे में हमने कंप्लीट डिस्कस कर लिया है और उससे पहले हमने one to eleven phylum protozoa phylum से आने के बाद में यहाँ जो हम हेमिकॉर्डेटा फाइलम की बात करते हैं उसके बारे में भी हम क्या कर चुके हैं, स्टडी कर चुके हैं। इसी पर्टिकुलर लेक्चर के साथ हमारा पूरा Animal Diversity, जंतु जगत हमने क्या कर लिया है, फिनिश कर लिया है। अब देखिए इन द नेक्स्ट लेक्चर हम क्या स्टडी करने वाले हैं। हमारे नेक्स्ट लेक्चर में सबसे ज्यादा मोस्ट इंटरेस्टिंग, जो इंटरेस्टिंग टॉपिक है, सबसे ज्यादा इंटरेस्ट क्रिएट करने वाले माइंड में जो टॉपिक होता है वो होता है that is about the human physiology, ठीक है। हम यहाँ पे ह्यूमन फिजियोलॉजी को डिस्कस करेंगे इन द नेक्स्ट लेक्चर। हम फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे ह्यूमन फिजियोलॉजी के कुछ एक बेसिक बातें देखेंगे और उसका जो फर्स्ट चैप्टर होता है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी उसको डिस्कस करेंगे, that is considered as a digestive system. पाचन तंत्र को हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्कस करेंगे। तो कल के लाइव सेशन में आपसे मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, एक नए यूनिट के साथ जो सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग होता है। क्यों? क्योंकि अगर हम ह्यूमन के बॉडी की बात करें कि आखिर बेसिकली वो कैसे होते हैं, उसके बॉडी में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, किस तरह से सभी तरह के जो ऑर्गन होते हैं वो आपस में जुड़े हुए होते हैं, इंटरकनेक्टेड होते हैं, इन सभी के बारे में मैं आपको बेसिक नॉलेज प्रोवाइड करूंगा।
और हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है Animal Diversity के बाद जो हम पढ़ने वाले हैं, जंतु जगत के बाद सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ने वाले हैं, वो क्या है? ह्यूमन फिजियोलॉजी है। आप अधिक से अधिक संख्या में हमारे साथ ज्वाइन हो। ह्यूमन फिजियोलॉजी का सबसे जो इंटरेस्टिंग चैप्टर है डाइजेस्टिव सिस्टम, उसको हम पढ़ने वाले हैं। और अगर आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर में किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन करें। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय राजधानी।